हेलो स्टुडेंट जैसे कि आपको पताइए कि इससे पहले वाले वीडियो में हमने बताया था कि कॉम्पैक्टनेस और फाइनाइट डैमेंशन की डैफिनेशन और जो उसमें थियोरम्स थी वह मैंने वहाँ पर थियोरम्स बताई थी यह थियोरम कि यह important है और एक्जाम में आती रहती है इसी दो थियोरम है एक थियोरम में इस वीडियो में करा रहा हूं और जो दूसरी थियोरम होगी वह दूसरी करांगा ठीक है तो वह अगर आपने इससे पहले पहली वाली वीडियो नहीं देखी है जिसमें मैंने बताया तक theorem है जो कि exam में पूछी जा चुकी है बहुत बाग ठीक है तो अभी पहले हम इसका statement देख लेते हैं किसका statement क्या है इसमें क्या दे रखा है कि a compact subset m कोई हमारे पास compact subset है m किसका है of a metric space किसी metric space का जाएक अगर क्या होता है तो वह क्या होता है इसके लिए पहले आपको पताओ न चीहें कि compact subset होता क्या है तो मैं पहले ही बता चुग हम इस वीडियो का link में डिस्क्रिशन में देदूंँ क्योंकि इससे पहले वाली वीडियो मैंने उसी पर वनाई थी तो उसका link में discussion में दूँ हाँ से जाकर आप check कर लें अगर वो आप video देख लेंगे तो यह आपको समझने में असानी होगी क्योंकि compact इसमें क्या है इसमें पूरी definition का use होना है compact subset की तो एक वाँ जरूर जाकर आप देख लें जैसे कि यहां पर यह दे रखाया है compact set है किसी matic space का तो हमें क्या है उसको closed and bounded proof करना है तो एक एक करकर हम प्रूफ करेंगे पहले closed proof करेंगे फिर क्या बाउंड़ प्रूफ करेंगे तो यह हम लिख दिया proof यहां से में start करेंगे लिखेंगे by definition बाइड़ डेफिनिशन से हमें जो है क्या दे रखाया है यहां पर जो हमें given है आपर कि कोई हमारे पास m है वह क्या है subset है किसी compact का नहीं उसकी Closer का तो ** क्या है म क्या है यहां पर हमने लिख दिया अब क्या है यह आगिए यह बाइड़ डेफिनिशन से अब क्या है हमें आप लिखेंगे फॉर यहां पर जो x है एक्स बलॉंच करेंगा उसके user में तो x गया हijn यह तो ए्म का कोई element है ठीक है एक्स क्या है या तो M का कोई element है या X क्या है M का limit point है जैसे की definition में मैंने बताया था ठीक है इसकी definition में आप जाकर देख लें तो क्या है अगर यह क्या है belongs करेगा उसके closer में M में तो there is a sequence है तो हमें है sequence प्राप्त होगा क्या होगा हुई XN in M में XN in M में ठीक है तो such that हमें sequence मिल जाएगा XN से X में यह हमें क्या sequence मिल जाएगा अब जो हमने definition पड़ी थी मैं भी दिखाऊंगा भी ठीक है यहां पर कि since M is compact तो M क्या होगा हमारा compact होगा ठीक है जो हमारे यहां पर M था यह क्या होगा हमारा compact होगा और हमने जो definition पड़ी थी मैं दिखा भी देता हूँ एक बार कि अगर M हमारा क्या है compact है यह लिखा M is compact compact होता है तो जो भी हमारा sequence होगा इन M के अंदर वह है रखेगा क्या रखे है Convergent Subsequence यह मैंने बताया था यह जो हूज limit करके लिया गड़ा है वह X या तो इस X क्या है M की कोई element हो सकता है या उसका limit point हो सकता है ठीक है अब इसे कर दो साइड में तो हमने क्या करा अब यहां पर यह हमारे पास sequence तो मिलिए अब क्या इस जो sequence का है इसके पास क्या हुआ Convergent Subsequence रखेगा नहीं रखेगा तो वही लाइन लिखेगा तो एवरी sequence यह जो हमारे पास sequence रखेगा तो हमारे पास क्या यहां साथ एक के मिल जाएगा जैसे की Convergent Sekrenza Lenks न क्यों क्या है Convergent Sekrens के ओपर एक्षिपन जिएics का Convergen Sekrens कrows Zukες लेला सब Redmi करीदिव इसके ब्लौंग करेगा जानि की जो एक्स है वो I הכ का limit point है है limit point आगई बात कि हमने proof करते हैं जो हम उपर मान के चले कि ऐसा हो सकता है यहाँ पर limit point आ गया अब हम यह बोल सकते हैं कि M जो हमारे पास closer था वो भी subset होगा M का equation 1 इसे बना ले तो दूनों क्या है दूनों से दूनों equations हम यह लिख सकते हैं कि M closer बावर होगा M के लिख सकते हैं यही बात लिख दिए और यहीं हमारा proof होगा पहला कि M क्या है हमारा closed है ठीक है पहला तो हमारा यहां पर proof कि कुछ नहीं करा हमने simple अपना है simple हमने क्या इसको करा ठीक है अब गया हमें दूसरा प्रूफ करना है पहला तो हमने कर दिए close है दूसरा में करना है कि वह bounded है यह प्रूफ करना है तो बावंड़ेट प्रूफ करने के लिए हम क्या करेंगे उसको पहले क्या है, यह हम contradiction से भी contradiction ही होगा इसमें, तो contradiction भी last में लिख सकते हैं, तो हम क्या करेंगे हैं, भी proof हमें proof करना है कि that M is bounded, कि M हमारा क्या है, वहाँ पर bounded है, ठीक है, तो यहाँ पर हम मान के चलेंगे, suppose कि M is not bounded, यह हम मान के चलेंगे, और यह हमें क्या है, proof करना है यह हमने यहाँ पर क्या है मान करके चलेंगे जब मान करके चलेंगे यह कोई भी क्या है वह क्या होता है bounded होता है UM Boundated होता है तो हमने यह जो हमारे बॉल नैच्छर फ्योर्म थी jo मैंने जो मेंनस थ्योर्प कराई थी यह कराई थी finite dimensional इसपेस में शाने तो वहां पर theorem कराई थी, theorem आय थी बीच में, तो उसमें क्या है, आया था अगर कोई भी unbounded हो, तो वो क्या रखेगा, एक sequence को रखेगा, तो हम वहीं मान लेंगे, कि it would contain, इसमें contain करेगा an unbounded sequence, एक unbounded sequence होगा, वो क्या होगा, वा यह निया, मैंने वहां पर भी कराई थी, मै यहां पर screen पर दिखा दूआ, वह आपके photo लगा दूआ, वहां से आप देख लेना, ठीक है, वैसे कराई थी, नहीं देखी तो आप वह भी वीडियो देख लेना, उसका लिक्वी में है, description में दे दूआ, ठीक है, यहां पर यह आ चुगा है, ठीक है, आप देखते हैं, तो वह क्या होगी, greater than होगी, किस से greater than होगी, n से, ठीक है, यह आप ध्यान दखना, ठीक है, यह क्या होगी, अगर हमारे पास sequence है, यह वाला, जो हमने माना है, unbounded के लिए, तो वह क्या होगी, greater than होगी, किस से, n से, और यहां पर जो भी है, यह क्या है, एलिमेंट है, कहां एनदर कर रहें के अब हम यहाँ पर क्या करेंगे अब यह आगया हमारा हम फिर लिखेंगे इस स्यक्वार्टो नॉट है वार Monaten सुक्रण्स यह क्या है नहीं रखती नहीं रखती है constant सभस्यद ओगी जासिकिन नहीं राख्याट गया है होट यह कोusanicz की स्यक्वार्या रखेगी अगर यह सब्षांटमोडळ रख्ट अब क्यैक्त कोई'S बीश्टमोडोट ko lieया विदering उतिया क्हान भी होती है यहां पर भी दिखाया तो यहींज बात ऍ यह उस थियोरम में भी था ठीक है अगर यह Convergent Sequence नहीं होती और हम मान करें चलेते हैं कि सब सबस्केंस यह नहीं रखता है अगर जो भी Convergent Sequence होती है वो क्या होती है मस्टी बाउंडेड अगर यह नहीं सबस्केंस को क्योंकि यहां पर अन्बाउंडेड मान के चलेते अब अन्बाउंडेड होगा तो यह यहां पर Convergent Sequence नहीं रखेगा ठीक है अगर चुकि क्योंकि जो हमारी क्योंकि बाउंडेड होती है वही रखती है Convergent Sequence को ठीक है यह आप त्योरम में देख लेना मैं वहां पर लगा दूँआ तो हम यहां पर यह लिखतेंगे कि सिंस आग जो हमारा Convergent Subsequence मुश्ट भी बाउंडेड क्योंकि वह क्या होती है बाउंडेड यहां पर कि नॉट हैव आ सबस्केंट क्या कोई भी कर सबक्राइड और वही आया तो हम लिख देंगे क्या है हमारा कि एम क्या हमारा बाउंडेड ही होगा और क्या है वह Convergent Subsequence मुश्ट भी जो हमारी Convergent Subsequence होती है वह क्या होती है हमारी बाउंडेड होती है यहां पर लिख देंगे हिंस में बाउंडेड दोने चीज़े प्रूफ होगी अब क्या है इसमें एक चीज और है अगर इसका Converse आओ तो इसमें लिख देंगे कि इस Converse is not true in general अगर हम इसका Converse करें तो यह क्या होगा ट्रू नहीं होगा Converse का मतलब जैसे कि आपर दे रखा था कि अगर हमारे पास कोई Compact है तो वह क्या होता है लेकिन वह Compact नहीं होगा यह हमें प्रूफ करना है तो इसका भी असान अब इसे प्रूफ करने के लिए हम क्या करेंगे जैसे कि आपर हमने लाइन तो लिख दी अब क्या करना है तो प्रूफ दिस इन्पटेंट फैक्ट हम इस जो इन्पटेंट जो फैक्ट है यानि कि जो बाउंडेड और क्लोज होती है लेकिन Compact नहीं होती तो भी Consider the sequence हमें कंसिडर करेंगे sequence in in L2 के अंदर ठीक एक sequence ले लेंगे वेर इन बरावर होता है chronica delta nj chronica delta nj और हमें जिसमें sequence मिलता है उस sequence हमें मिलता है जीरो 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 आसी last में हमें समझें सारे जीरो जाएंगे लाश्ट में मिलेगा में 1 ठीक और ऐसी आगे चलते रहेंगे लेकिन last में जो हमें मिलेगा मिलेगा वह मिलेगा वन क्वेदै कि हमने लिख भी दिए अगर सुची में घृइंद सारे तरंश क्या ओंगे जी रोंगे यह हमारे पास क्या ही जाएगा जो यह sequence है हमारे पास this sequence is bounded होगी since norm of EN बरावर होगा क्योंकि हमें both bounded मंदलाब last उसकी limit मिल चुकिए तो वो या bounded हो जाएगा बरावर 1 पर सही है तो bounded तो हमें प्रूफ कर दिया क्लोज्ड करेंगे इच रव्ड êtes रम्च और पास है पॉंट सेट विच इस यह क्लोज यह क्या होगा अब गया यह क्लोज यह इसकी टरूंतल जो इसमें दे रखा है कि जो जी इसागए 1 ही टर्म है पुरा पूरा बपोज विक विच इस हैंनो लिमिट पॉइंट इसमें क्या है कोई limit pointer नहीं है कि यहां से लेकर यहां तक है ऐसा इन्होंने कुछ नहीं दे रखा कि limit point है या नहीं है तो हम लिख देंगे because it has no limit point इसके पास कोई भी limit point नहीं है limit point का मतलब कि हमें दे रखा हो कि यहां से यहां तक है यह one से ten तक है यह one से four तक है ऐसा कुछ नहीं है यहां पर कोई लिमिट नहीं, so that point set, जो हम point set मानेंगे सही है, जैसे कि यहां पर क्या है? हम यहां पर एक set मानेंगे, यहां पर मान लेंगे, कहां, set मान लेंगे, be बराबर, point set, because it has no limit point, term हो जाएंगे 0, तो हम क्या है? यह जो, हम point set लेंगे, वह ले ले लेंगे, B बराबर, E1, E2, E3 dot dot, ऐसे सारे के सारे चलते रहेंगे आगे तर, तो ये हमारा क्या है, एक point set है, जो ऑंने याँ ब लिए हैं, तो which is closed, ये क्या है closed है, because it has no limit point, इसमें क्या है कोई भी limit point नहीं है कि कहां से कहां तक है तो यह क्या है no limit point और यह क्या हो गया सारा closed हो गया ठीक है so that point set जो हमारे point set हमने माना है ठीक है point set is not impact और जो भी हमारे point set होते हैं जिन में क्या है limit हमारी नहीं होती कोई भी limit नहीं होती तो वो क्या होते हैं हमारे compact नहीं होते है अगर हमारे पास कोई साइड है और उसके पास कोई लिमिट नहीं है नहीं है सो जो घुल होगा अगर लिमिट नहीं है उसके पास तो बहुम्त होगा कॉंपैक्ट नहीं होगा ठीग है तो कुछ नहीं करना वह पहले उसके बाद रूबुन करना यह दोनों पुरूफ करने के बाद में हमें स्रिफ यह पुरूफ करना है कि जिसका जो कनवर्स है यानि कि जो हम क्लोजड और बाउंडड होती है लिएंग कॉमपेक्ट नहीं होती यह प्रूफ पर के दिखाना है यह थियोरम हो जाएगी ठीक है तो यह हमारी मतलब यह थियोरम थी आप जो इससे नेक्स्ट वीडियो आएगी जो इसकी दूसरी थियोरम है वह क्य क्या है वीडियो इसके बाद आएगी ठीक है और अगर क्या है आपने कॉम्पेक्ट सब्सक्राइब की वीडियो नहीं देखिए तो पिलीज जाकर के देख ले उससे क्या है आपको जल्ली किलियर हो जाएगा ठीक है अब क्या है जो हमारे फंक्शन एनलस की जितनी वी टॉ पर वीडियो चाहिए तो आप कमेंड में बता दे मैं उस पर भी वीडियो बना दूंगा ठीक है तो अब क्या है हम मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में जो हमारी थियोरम है उनके साथ में जब तक क्या है आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने और ऐसे यह और टॉपि झाथ झाल है क्या है तुम्हा एं में जब करें जो हमारे तुम्हार है हमारे चैनल को सम人् और बना है उस ए उ समूंगा प्र सकारा आव एक है इस खाहे है